सेंधवा थाना सेंधवा शहर पुलिस ने मासूम लड़की का अपहरण कर उसके साथ दुष्कर्म करने वाले आरोपी को किया गिरफ्तार। मासूम को घटना के आधे घंटे बाद ही ढूंढकर किया था पुलिस ने परिजन के सुपुर्द। मासूम बच्ची का अपहरण कर हैवानियत करने वाले फरार आरोपी को सेंधवा शहर थाना पुलिस ने आज गिरफ्तार किया है। सेंधवा थाना प्रभारी राजेश यादव ने बताया कि आरोपी की तलाश करते मुखबिर द्वारा सूचना प्राप्त हुई कि मासूम बच्ची के साथ गलत काम करने वाला व्यक्ति छोटी बिजासन के आगे एबी रोड बाईपास पर है, जो महाराष्ट्र भागने वाला है। सूचना पर पुलिस टीम द्वारा तत्काल कार्रवाई करते हुए एबी रोड बाईपास पहुंचे, जो एक व्यक्ति रोड पर दिखा, जो मुखबिर बताए हुलिये का था। पुलिस को देख घबरा गया, वह भागने लगा, जिसे टीम द्वारा मेहनत कर पकड़ा। पुलिस द्वारा हिकमत अमली व मनोवैज्ञानिक तरीके से पूछताछ करते हुए आरोपी ने जुर्म स्वीकार कर मासूम बच्ची को स्कूल से किले अंदर सुनसान जगह पर ले जाकर मासूम के साथ गलत काम करना बताने पर आरोपी को गिरफ्तार किया, जिसे माननीय न्यायालय पेश किया जाएगा।
देखिए, ये कल नाबालिग के परिजन थाने आके उन्होंने सूचना दी थी कि उनकी बच्ची स्कूल से लापता हो गई है। उस पर तत्काल श्री एसपी दीपक कुमार शुक्ला सर के संज्ञान में मामला आने पर तत्काल उन्होंने चार टीम बनाई थी और टीम ने तत्काल अलग अलग जगह जाके सर्च किया। सर्च करने पर बच्ची को हमने आधे घंटे के अंदर दस्तयाब कर लिया था। जब बच्ची को दस्तयाब करके थाने लाए, जब उसके माता पिता से मिलाने के बाद जब उससे पूरी पूछताछ की गई तो बच्ची ने बताया कि <clears throat> वहीं जो रवि शिंदे नाम का व्यक्ति है, वो उसको स्कूल से ले गया था। ले जाने के बाद मोटरसाइकिल पर बैठा के किले तरफ ले गया और फिर उसके साथ गलत काम किया। इस रिपोर्ट पर से आरोपी रवि शिंदे के खिलाफ <clears throat> धारा तीन सौ छिहत्तर I P C और पॉक्सो एक्ट के तहत मामला पंजीबद्ध हुआ था। घटना के बाद से ही आरोपी फरार चल रहा था। जो टीम एसपी साहब के निर्देशन में गठित की गई थी, टीम को सूचना मिली कि आरोपी जो है, जो छोटी बिजासन के आगे एबी रोड है, वहाँ पर खड़ा है और किसी वाहन के माध्यम से वो महाराष्ट्र भागने वाला है। उस सूचना पर तत्काल टीम ने वहाँ पहुंचकर घेराबंदी की और आरोपी जो रवि पिता हीरामन शिंदे, उम्र चौंतीस साल, तलावड़ी मोहल्ला, इसको अरेस्ट किया है। अरेस्ट करने के बाद अभी आरोपी से पूरी पूछताछ की जा रही है, इसका मेडिकल परीक्षण कराया जाएगा और जो अति आवश्यक जो साक्ष्य है, सारे साक्ष्य हम संकलित कर रहे हैं और उसके बाद माननीय न्यायालय आरोपी को पेश कर दिया जाएगा।
सर आरोपी ने किस तरह से अपहरण की घटना को अंजाम दिया इस बारे में कुछ खुलासा हो पाया?
देखिए, जो बच्ची ने बताया है और अन्य सूत्रों से ज्ञात हुआ है साक्ष्यों के माध्यम से कि बच्ची एक स्कूल में पढ़ती है यहाँ पे, तो ये आरोपी की बच्ची भी वहीं पढ़ती है। आरोपी वहाँ पे गया और उसने जो लड़की है, मासूम जो बालिका जिसका अपहरण हुआ, उसको कहा कि तेरे पापा तुझे बुला रहे हैं, सब कह के उसको अपनी मोटरसाइकिल पे बैठा के वहाँ से ले गया।
सर कौन सी क्लास में पढ़ती थी कितने वर्ष की होगी?
बच्ची की उम्र लगभग आठ साल है और ये फोर्थ क्लास में पढ़ती है।